आज का हमारा नया टॉपिक है स्लेव डायनेस्टी। तो स्लेव डायनेस्टी भी दिल्ली सल्तनत के अंदर आता है। स्लेव डायनेस्टी की शुरुआत हुई थी कुतुबुद्दीन ऐबक से। कुतुबुद्दीन ऐबक उसके फाउंडर हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गोरी के स्लेव थे। मोहम्मद गोरी का कोई औल औलाद नहीं था, जिसकी वजह से कुतुबुद्दीन ऐबक को उन्होंने अपना सब कुछ दे दिया, क्योंकि वो उनके वफादार सेवक थे। कुतुबुद्दीन ऐबक को ये शासन मिली। फाउंडर है स्लेव डायनेस्टी के कुतुबुद्दीन ऐबक, क्योंकि ये पहले स्लेव थे जो रूलिंग करना शुरू किए। उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक का बेटा आराम शाह जब रूलिंग करना शुरू किया, वो नहीं कर पाया, लोगों को पसंद नहीं आया, जिसकी वजह से कुतुबुद्दीन ऐबक अपने दामाद शमसुद्दीन इल्तुतमिश को बना देते हैं रूलर। वो रूल करता है लेकिन उतना चीज़ें नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से इल्तुतमिश की बारी अब आती है, वो अपने बेटे फ़िरोज़ को बना देता है। लेकिन फ़िरोज़ भी लोगों के दिल पे खड़ा नहीं उतर पाता, जिसकी वजह से रज़िया सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी मंच पर आती है, लोगों को सराहती है, लोगों को एडवाइस देती है और लोगों को पसंद नहीं आता कि एक एक लेडी ये सब चीज़ करे, ठीक है, इसलिए उसको रोक दिया जाता है और फिर वो बंद कर देती है। अब इल्तुतमिश का एक और बेटा मोइज़ुद्दीन, वो भी आता है, वो भी नहीं रूल कर पाता है। फ़िरोज़ का बेटा अलाउद्दीन आता है रूलिंग करने, वो भी नहीं कर पाता। नसीरुद्दीन जो कि इल्तुतमिश का सबसे छोटा बेटा है, वो भी आता है रूल करने, वो भी नहीं कर पाता। मतलब इस वक्त इल्तुतमिश के बाद जो रूलिंग है वो काफ़ी लड़खड़ा सी गई थी। उसके बाद आता है गियासुद्दीन बालबन, उसके बाद गयासुद्दीन का ग्रैंडसन मोइज़ुद्दीन, वो भी नहीं रूल कर पाया। और फिर सबसे आखिर में तैमूर आता है जो कि मोइज़ुद्दीन का बेटा होता है। तो ये इतने ही रूलर्स हैं, इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं, इसके अलावा और कोई रूल नहीं किया है स्लेव डायनेस्टी को, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। तो अब आइए अब हम डीपली इसे पढ़ने की कोशिश करते हैं काफ़ी आसान तरीके से। मोहम्मद घोरी जो इंडिया इन्वेड किए अपने स्लेव कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ, कुतुबुद्दीन ऐबक उनका सक्सेसर था, तो यहाँ पर मोहम्मद गोरी ने हराया था पृथ्वीराज चौहान को बैटल ऑफ तराइन में। हराने के बाद वो अपने स्लेव कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ इंडिया इन्वेड कर जाते हैं, इस्लाम स्प्रेड करते हैं, पीसफुल वाली मतलब बहुत सारी इस्लामिक फैक्ट्स एंड ऑल सबको सिखाते हैं। इस्लाम फैला मोहम्मद गौरी की वजह से इंडिया में। तो जैसे मोहम्मद गोरी की मृत्यु हो गई तो कुतुबुद्दीन ऐबक को ही वो अपना सक्सेसर मानते थे और अपना सब कुछ देकर ही गए। तो अब ये पहला शुरू होता है यहाँ पे स्लेव डायनेस्टी, जिसे हम Mamluk डायनेस्टी भी कहते हैं। तो ये जो शुरुआत हुई है, ये पहली बार शुरुआत हुई है मोहम्मद घोरी के स्लेव कुतुबुद्दीन ऐबक के समय से, और कुतुबुद्दीन ऐबक ही हैं स्लेव डायनेस्टी या Mamluk डायनेस्टी के फाउंडर।
तो जैसे कुतुबुद्दीन ऐबक को उनका कुर्सी मिला, जैसे वो वहाँ के किंग बन गए, तो उन्होंने अपना कैपिटल जो है वो लाहौर कर दिया। लाहौर। इनका कोई भी बेटा लायक नहीं था रूल करने के। तो एक समय क्या होता है कि ये जब पोलो खेल रहे थे, that is चौगन, उसको चौगन भी कहते हैं हिंदी में और इंग्लिश में पोलो कहते हैं, तो वो जब घोड़े पे बैठकर पोलो खेल रहे थे तो उनकी वहाँ पे मृत्यु हो जाती है। अब इनका शासन संभाले कौन? इनकी बेटी उस लायक थी नहीं, बोल्ड थी नहीं। तो इनका जो दामाद था इल्तुतमिश, इल्तुतमिश रियल फाउंडर बना बाद में दिल्ली सल्तनत का, और उसने फिर लाहौर जो कैपिटल रखा था इसके ससुर ने, वो चेंज करके दिल्ली कर दिया। अब भाई इल्तुतमिश, इनका जो दामाद था वो काफ़ी मेहनत करने लगा, इस चीज़ को आगे बढ़ाने में, एम्पायर बढ़ाने में काफ़ी हेल्प करने लगा। वैसे तो ये अकेले कुछ संभाल नहीं पा रहा था, देखा जाए तो ये बंदा थोड़ा शांत रहने वाला था, एक्टिव नहीं था। तो इसने फॉर्म किया चालीस लोगों का एक जुट बनाया, ग्रुप बनाया और उसको नाम दिया चहलगनी। ये चारों चालीस लोग मिलकर इनकी काफ़ी हेल्प करते थे हर चीज़ में, मतलब कि बिखरे हुए थे वो लोग इधर उधर, इंफॉर्मेशन देना, काम करना, काफ़ी चीज़ें करते थे। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है इसमें, इल्तुतमिश ने चंगेज़ खान को इंडिया आने से रोका, वो वापस उसको अपनी जगह भेज दिए। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पे कि चंगेज़ खान जब इंडिया इन्वेड करने की कोशिश कर रहा था तो उसे नहीं करने दिया, क्योंकि उस वक्त इल्तुतमिश का राज चल रहा था। फिर इल्तुतमिश का बेटा अब शासन पर बैठता है, लेकिन बड़ा आलस वाला बंदा रहता है वो, वो कुछ संभाल नहीं पाता है। और अगर देखा जाए तो वो इसको ख़त्म करने पे ही तुला हुआ था स्लेव डायनेस्टी को, क्योंकि उनका बेटा उस लायक नहीं था, जिसकी वजह से इल्तुतमिश की बेटी रज़िया सुल्तान को खड़ा होना पड़ा था। लेकिन उस वक्त ज़माना ऐसा था दोस्तों कि सब लोगों का कहना कहना था कि लड़की ये सब करे शोभा नहीं देता, इसीलिए रज़िया सुल्तान को फिर उस चीज़ से हटा दिया गया था। अब जब रज़िया सुल्तान हट गई इस चीज़ से, वैसे तो रज़िया सुल्तान कुछ दिन तक जब अपना शासन संभाली अपने पिता का हर चीज़ तो बहुत अच्छे से रहा, लेकिन फिर भी लोगों के तान मसले की वजह से उसको फिर हटना पड़ गया। अब इसी बीच बहुत सारे रूलर बने, अपने मर्ज़ी से लोग रूलर बना देते थे एक दूसरे को, ठीक है, क्योंकि अब यहाँ पे तो कोई उस लायक था ही नहीं, तो रूलर बनते गए बनते गए हटते गए। फिर बारी आती है गयासुद्दीन बालबन की, जिससे कि हम लोग उलुग खान भी कहते हैं। ये जब यहाँ आए तो इन्होंने चहलगनी को हटाया, जो इल्तुतमिश ने ग्रुप ऑफ फोर्टी पीपल चहलगनी नाम दिया था उस चीज़ का, ग्रुप ऑफ फोर्टी पीपल का, उसको डिस्ट्रॉय किया, क्योंकि भाई यहाँ पे चहलगनी को इल्तुतमिश ने ऑर्गेनाइज किया, लेकिन यहाँ पर वो लोग खुद इल्तुतमिश पे चढ़कर, उनके सीने पे चढ़कर हर चीज़ करते थे। तो सबसे पहले तो सबसे पहले यही घातक है भाई कि इसको हटा दो, तो गयासुद्दीन बालबन ने उसे हटा दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया चहलगनी को।
जिसकी वजह से गियासुद्दीन बालबन को ज़िल्ले लाही भी कहा जाता है, मतलब कि शैडो ऑफ गॉड। और इन्होंने इंट्रोड्यूस किया सजदा एंड पायबोस, जो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सजदा मतलब कि किसी के सामने सर झुकाना और पैबोस मतलब कि पैरों को चूमना। ये इंट्रोड्यूस किया था गियासुद्दीन बालबन ने, जो इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में पूछा जाता है, इसलिए इसे याद कर लीजिए। इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था policy of blood and iron, ये इंपॉर्टेंट है। किसने इंट्रोड्यूस किया ब्लड एंड आयरन? तो गियासुद्दीन बालबन ने किया। और जो हमारे लास्ट रूलर थे, कैमूर को हराया जलालुद्दीन खिलजी ने, लेकिन जलालुद्दीन खिलजी के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये बता देते हैं कि जो कुतुबुद्दीन ऐबक जो रूलर थे, मामलुक और स्लेव डायनेस्टी एक ही है, उस चीज़ के जो वो रूलर थे, उसके बाद आराम शाह उनका बेटा शासन पे आया। उसके बाद उनका दामाद आया इल्तुतमिश। इल्तुतमिश का बेटा फ़िरोज़ आया, लेकिन वो चला नहीं पाया। उन, उसकी वजह से इल्तुतमिश की बेटी रज़िया सुल्तान आती है। उसके बाद रज़िया सुल्तान भी हैंडल नहीं कर पाई लोगों की वजह से, तो इल्तुतमिश का एक और बेटा मोइज़ुद्दीन आता है। अब बेचारा ये भी हैंडल नहीं कर पाता है, तो अब अलाउद्दीन मासूद आता है। अब अलाउद्दीन मासूद कौन है? तो इल्तुतमिश का बेटा का बेटा, मतलब कि इल्तुतमिश का ये हो गया ग्रैंडसन, वो आता है। वो भी नहीं संभाल पाया, तो फिर अलाउद्दीन मासूद आते हैं। ये हैं बेटे फ़िरोज़ के। उसके बाद फिर नसरुद्दीन महमूद वो आता है, रज़िया सुल्तान का ये भाई है, इल्तुतमिश का एक और बेटा है ये। तो मतलब ये सारे लोग आते जाते हैं, लेकिन ये संभाल नहीं पाते हैं शासन को। अब बारी आती है दोस्तों गियासुद्दीन बालबन की। ये हैं काफ़ी पावरफुल रूलर स्लेव डायनेस्टी के, इन्हें भूला नहीं जा सकता है। अब गियासुद्दीन बालबन के बेटे वो भी हैंडल नहीं कर पाए, जिसकी वजह से उनके <clears throat> उनके बेटे जो हैं मौजुद्दीन, उन्होंने उन्होंने हैंडल किया। और इसके जो लास्ट रूलर हैं वो है कैमोर्स।
यहाँ पर हमारी ये टॉपिक ख़त्म हो जाती है दोस्तों।
He was.
अगर आपको अच्छी लगे मेरी एक्सप्लेनेशन तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thank you once again guys for supporting me and keep on going, because आपकी कमेंट्स, आपकी अच्छी अच्छी बातों से मुझे हौसला मिलता है। आप लोग मेरे हौसला अफजाई करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, जिसकी वजह से मैं वीडियोस क्रिएट करती हूँ। And thank you once again for watching.